तो अगले तीन दिनों तक क्या आपको मुफ्त सेवा मिलने वाली है, क्या आपको ऐसा मिलने वाला है जिसके आपको पैसे नहीं देने होंगे, बताएंगे आपको इसी वीडियो में। आप देख रहे हैं दिल्ली तक, मैं हूं आपके साथ अनुराधा तंवर। दिल्ली वालों के लिए एक अच्छी खबर है, arvind kejriwal की सरकार ने दिल्ली के सभी लोगों को एक सौगात दी है। क्या है वो सौगात, क्या है वो अच्छी खबर? जी हाँ, वो खबर जुड़ी हुई है आपके पब्लिक transport से। दिल्ली में अब नई इलेक्ट्रिक बसेस आने जा रही हैं, एक बड़ी संख्या में इलेक्ट्रिक बसेस आ रही हैं और इन बसों को लॉन्च करेंगे दिल्ली के मुख्यमंत्री arvind kejriwal ही, और चौबीस तारीख को ये लॉन्चिंग होगी। तो पहले थोड़ा सा ग्राफिक्स के जरिए आपको बता देते हैं कि आखिर खबर पूरी है क्या। तो चौबीस मई को दिल्ली में लॉन्च होंगी एक सौ पचास नई electric bus. Arvind Kejriwal इन सभी बस को लॉन्च करेंगे और अगले तीन दिनों तक इन तमाम इलेक्ट्रिक बसेस में दिल्ली वालों को सफर के लिए कोई रुपया नहीं देना होगा, कोई पैसे नहीं देने होंगे, वो मुफ्त सफर कर सकेंगे इन एक सौ पचास इलेक्ट्रिक बसेस में अगले तीन दिनों तक। इस मौके पर दिल्ली के परिवहन मंत्री kailash gehlot भी मौजूद रहेंगे। kailash gehlot और arvind kejriwal की मौजूदगी में एक सौ पचास नई इलेक्ट्रिक बसेस लॉन्च की जाएंगी। अब तक आपको बता दें कि दिल्ली के अंदर एक electric bus चल रही है ट्रायल बेसिस पर, और अब इसके बाद एक सौ पचास नई इलेक्ट्रिक बसेस भी दिल्ली की सड़कों पर दौड़ती हुई नजर आएंगी। तो दिल्ली वालों के लिए अच्छी खबर है कि दिल्ली में अब बसों की संख्या बढ़ रही है, एक सौ पचास इलेक्ट्रिक बसेस अब लॉन्च होने जा रही हैं और इसके साथ ही अगले तीन दिनों तक आप इन बस में free में राइड ले सकते हैं, free सफर कर सकते हैं। साथ ही साथ जिस तरह से बहुत ज़्यादा दिक्कत चल रही है अभी पब्लिक transport को लेकर, खासकर अगर हम बसेस की बात करें, कई ऐसी जगह हैं, कई ऐसे इलाके हैं जहां पर बसों को लेकर लोग परेशान हैं क्योंकि बस जो है वो अवेलेबल नहीं होती है कई जगहों पर। तो ऐसे में अब एक सौ पचास नई इलेक्ट्रिक बसेस आने जा रही हैं और इलेक्ट्रिक व्हीकल्स पर दिल्ली सरकार इस वक्त काफ़ी ज़्यादा काम कर रही है। दिल्ली सरकार की महत्वाकांक्षी योजना भी है आ, स्विच, जिसके जरिए वो ये कह रहे हैं कि लोगों को अब फ्यूल व्हीकल्स से इलेक्ट्रिक व्हीकल्स पर स्विच करना चाहिए और इसी कड़ी में अब दिल्ली के अंदर एक सौ पचास नई इलेक्ट्रिक बसेस आने जा रही हैं। कल दिल्ली के मुख्यमंत्री arvind kejriwal इन एक सौ पचास इलेक्ट्रिक बसेस को लॉन्च करेंगे और उसके बाद अगले तीन दिनों तक आप इन बसेस के अंदर free राइड ले सकेंगे। तो दिल्ली एन सी आर से जुड़ी तमाम खबरों के लिए आप देखते रहिए दिल्ली तक।